हेलो मेंबर्स, अब देखो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्केट आज फॉल हुआ, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कल चांसेस है मार्केट रिकवर कर सकता है फ्रॉम the bottom. अगर कल मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ तो रिकवर कर सकता है। लेकिन देखो आज बताना चाहूंगा, आज मिड कैप स्मॉल कैप में काफी तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग होती हुई दिखाई दी। इवन मार्केट में क्या चल रहा है वो मैं आपको बताऊंगा एंड आगे की स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है अपडेट करूंगा, ठीक है। तो अगर चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट करें जरूर सब्सक्राइब कर देना। क्लियर? चलिए फटाफट पॉइंट टू पॉइंट स्टार्ट कर लेते हैं। देखो मार्केट में फॉल के बहुत सारे वजह है। अगर बात करें जी सर मार्केट क्यों क्रैश हुआ, पहला तो एफ आई कंटिन्यूसली सेलिंग करें यहाँ पे बिफोर the elections, ये सबसे नेगेटिव है। एंड सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, भाई आपको थोड़ा फोकस करना चाहिए मार्केट में क्या चल रहा है। सट्टा बाजार में, सट्टा बाजार में माना जा रहा है कि यहाँ पे कांग्रेस बहुत टफ कंपटीशन देने वाली है और शायद जीत भी सकती है दो हज़ार चौबीस, यानी कि जो गठबंधन होता है ना कांग्रेस का, वो शायद यहाँ पे जीत सकती है और ऐसा सर्कुलर आ रहा है। देखो मैंने ये सर्कुलर ऑलरेडी लाइव मार्केट में शेयर किया था stock market funda के अंदर। अगर हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल में नहीं है आप जाके जुड़िएगा, सर्च करना है माई stock market funda, ठीक है। मैंने यहाँ पे सर्कुलर शेयर किया था लाइव मार्केट में, आप देख सकते हैं करीब सवा बारह बजे के आसपास। तो आप देखोगे यहाँ पे क्या मेंशन होता हुआ दिखाई दिया कि एन डी ए की दो सौ सैंतालीस सीट्स आ सकती है, जिसमें बीजेपी की दो सौ सोलह, कांग्रेस की एक सौ बारह और इंडिया की दो सौ पच्चीस तक की सीट्स आ सकती है, ठीक है। ये सट्टा बाजार के अलग अलग एरिया के भाव है, आप देख सकते हैं फलूडी, पालनपुर, करनाल, बोहरी, बहुत कोलकाता, अलग अलग जगह यहाँ पे आपको सट्टा बाजार के दिखाई दे रहे हैं, जिसमें एन डी ए दो सौ इकसठ, बीजेपी दो सौ चौबीस, ठीक है। तो अलग अलग है। इसमें यहाँ पे सूरत की जो मेन बाजार है उसमें थोड़ा ज्यादा भाव आपको दिखाई दे रहा है। हालांकि मेन जो यहाँ पे मीडिया चैनल है उसमें यहाँ पे एन डी ए की जीत की ही बात की जा रही है, ओके। लेकिन देखो मैं आपको सीरियस नोट में बताना चाहूंगा कि ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये जो सट्टा बाजार भाव दिखाई दे रहा है, इसको अभी के लिए भरोसा मत करना, ठीक है। ये एकदम ब्लाइंड है, आप ये आप बोल सकते हैं हवा में बातें चल रही है, बस तुक्के चल रहे हैं, ठीक है। तो इसको भरोसा करके कुछ भी सट्टा भी मत लगाना और भरोसा भी मत करना। आपको मेन जो होगा वो एग्जिट पोल में आता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। हाँ, लेकिन आप ये बोल सकते हैं कि भाई निफ्टी होते हैं ना, प्लेयर्स होते हैं, इन्वेस्टर्स, ट्रेडर्स, वो ऐसी ऐसी फेक न्यूज को देख के भी हमें मैनिपुलेट कर लेते हैं मार्केट को और डर जाते हैं। इसकी वजह से भी आप देखोगे मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग होती हुई दिखाई दी निफ्टी के अंदर। बात समझ में आ रही है? तो शॉर्ट एंड सिंपल में मार्केट में अभी थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग चल रही है और मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि मार्केट वॉलेटाइल रहेगा टिल इलेक्शंस के रिजल्ट तक, तो ये बात भी मान के चलेगा, ठीक है। तो दो वजह मैंने आपको बताई, एक तो एफ आई की सेलिंग आ रही है, दूसरे सट्टे बाजार की जो भाव में मैनिपुलेशन आ रहा है, कांग्रेस और इंडिया जो गठबंधन हो रहा है वो जीत सकती है, ठीक है। तो ये दो अभी न्यूज है। तीसरी अगर न्यूज की बात करनी चाहिए तो डाउ जोन्स। अब देखो अगर सीरियस नोट पे पूछे तो ये जो डाउ जोन्स है ये सबसे मेन मैनिपुलेटर है। कोई विश्वास करे कि ना करे भाई, डाउ जोन्स कंटिन्यूअसली फॉल करा है, एवरी डे फॉल करा है। आप देखोगे पिछले छह सात दिन के अंदर डाउ जोन्स लगातार फॉल हुआ है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ दिन, ठीक है, कंटिन्यूअसली फॉल किया है, तो एक इंपैक्ट तो आएगा ना निफ्टी में। भले निफ्टी में इंडिया में इलेक्शंस चल रहे हैं, लेकिन एक इंपैक्ट तो आता है। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि ग्लोबल मार्केट के साथ कनेक्टेड होता है मार्केट, ठीक है। हालांकि एक आध दिन ऊपर नीचे हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर लगातार डाउ जोन्स नीचे आ रहा है तो भाई ग्लोबल मार्केट के साथ इंडिया भी कनेक्ट होता है। कैसे है, यू एस की जो करेंसी होती है, ठीक है, उसके साथ हमारी करेंसी कनेक्टेड होती है, डॉलर्स में हम लोग ट्रेड करते हैं, वैसे ही समझ में आ रही है। तो आप देखोगे आज भी डाउ जोन्स नीचे था, डाउ जोन्स के फ्यूचर नीचे थे मॉर्निंग में, जिसकी वजह से निफ्टी आपको गिरता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। और मैं आज देखो लाइव मार्केट में आया था और मैंने आपको क्लियर बोला था कि निफ्टी मुझे वीक दिखाई दे रहा है और निफ्टी बाईस छह सौ के ऊपर नहीं जाएगा, मुझे क्लियर कट चार्ट में दिखाई दे रहा है, ऑप्शन चेन में दिखाई दे रहा है। आप देखोगे बाईस छह सौ को टेस्ट किया और निफ्टी वापस फॉल कर गया, ठीक है। तो जो मैं बोलता हूं वो मैं आपको बताता हूं लाइव मार्केट में। हालांकि वॉलेटाइल होता जरूर है मार्केट, लेकिन मैंने एग्जैक्टली आपको बताया था कि बाईस छह सौ के ऊपर निफ्टी नहीं जाएगा, ठीक है। तो चलिए, ये तीन रीजन हो गए मार्केट फॉल की वजह। ओके, अब देखो पॉइंट अलग आ जाता है कि सर डाउ जोन्स क्यों फॉल रहा है, भाई बॉन्ड यील्ड की वजह से यहाँ पे फॉल करता हुआ दिखाई दिया। लेकिन अब मुद्दा आ जाता है यहाँ पे अगला कि अभी मार्केट में सर क्या होगा। देखो मंडे से एग्जिट पोल आना स्टार्ट हो जाएगी और निफ्टी ऑलरेडी काफी हद तक क्रैश हो चुका है, निफ्टी ओवरसोल्ड है, एक्सपायरी खत्म हो चुकी है, तो एक शॉर्ट कवरिंग आपको नीचे के लेवल से दिखाई दे सकती है। मंडे से एग्जिट पोल आने वाले हैं, तो आप ये समझो निफ्टी का अभी टेम्पररी बेसिस पे बाईस पाँच सौ का या बाईस चार सौ का आप सपोर्ट बोल सकते हैं और ऊपर का रेजिस्टेंस यहाँ पे तीस हजार तीस हजार सौ का ऊपर का रेजिस्टेंस बोल सकते हैं। तो मार्केट मुझे लगता है बहुत जल्द ये रिकवर कर सकता है। और वैसे भी जो शॉर्टर्स होंगे एग्जिट पोल जैसे ही आएगा, ठीक है, तो मंडे को डेफिनेटली मार्केट रिकवर करेगा। तो एग्जिट पोल से पहले डेफिनेटली शॉर्ट कवरिंग आपको दिखाई दे सकती है, कोई भी शॉर्टर्स नीचे के लेवल पे नहीं रहेंगे, तो आपको कल डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग नीचे के लेवल से यानी कि शॉर्ट कवरिंग आपको आती हुई दिखाई दे सकती है, ठीक है। और अगर निफ्टी में शॉर्ट कवरिंग होगी तो आपके मिड कैप्स, आपके स्मॉल कैप्स आपको जरूर ऊपर जाते हुए दिखाई दे सकते हैं। आज अगर आप देखोगे काफी तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग होती हुई दिखाई दी, I R B, G M R infra, Electrol steel cast, Hind copper जैसे स्टॉक आपको फॉल करते हुए दिखाई दे, लेकिन कल काफी तक स्टॉक रिकवर करेंगे, ठीक है। एक और बात सुनिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, मैं ये मिस कर चुका हूं, ये फोकस कीजिएगा। मार्केट में मोदी के स्टॉक्स चल रहे हैं, देखो सी ये बजिंग है, आप आप इसका आर्टिकल पढ़िएगा, देखो ये क्या हो रहा है यहाँ पे। नाइदर अदानी और Ambani nor Tata, Modi stocks is the biggest buzzword before the poll result. और मोदी जी के स्टॉक्स कौन से हैं जो हॉट फेवरेट है यहाँ पे? L N T, N T P C, N H P C, P F C, O N G C, I G L, Reliance Indus Tower, Bharti Airtel और महानगर गैस, ये स्टॉक है जो मोदी के बिगेस्ट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। माना जा रहा है यहाँ पे बिफोर the election या आफ्टर the election ये स्टॉक में आपको मोमेंटम दिखाई जरूर दे सकती है।
समझ में ही बात है। तो ये स्टॉक्स आप रडार पे जरूर रख सकते हैं, मोदी के स्टॉक्स यहाँ पे मेंशन होते हुए दिखाई दिए हैं। चलिए ये बात क्लियर हो गई। अगर कोई बात करें जहाँ पे सर क्या नीचे के लेवल से रिकवरी मार्केट में आती हुई दिखाई दे सकते हो, कौन सा स्टॉक में रडार पे रखना चाहिए, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था पीएसयू स्टॉक्स आप रडार पे डेफिनेटली रख सकते हैं। कल चांसेस है कि पीएसयू वापस एक पुल बैक करते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी आपको पीएसयू जो पसंद आता है वो आप नीचे के लेवल से फोकस जरूर कर सकते हैं। Okay, last not the least, office space की अगर बात करें जाए भाई, लिस्टिंग आपको काफी अच्छी होती हुई दिखाई दी, ठीक है। आ, पहले तो लग ही नहीं रहा था कि लिस्टिंग इन हो सकते हैं, उसके बाद स्टॉक की लिस्टिंग इन बारह से तेरह परसेंट हुए, फिर स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया सोलह सत्रह percent, then profit booking. And अगर कोई पूछे सर यहाँ पे स्टॉक में क्या करना चाहिए AWFIS SPACE के अंदर मेरे पास है, मैं आपको बोलूंगा भाई एग्जिट का सोचिएगा, मार्केट में अभी कोई स्टेबिलिटी नहीं है। मार्केट में आप देखोगे AWFIS SPACE का स्टॉक डे लो के पास जाता हुआ दिखाई दिया है, यहां से तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग आपको आती हुई दिखाई दे सकती है। और भाई ऐसी कंपनी कोई चूज करना ही क्यों चाहता है जो कितने सालों से कंपनी लॉस मेकिंग है। दो हज़ार उन्नीस में लॉस किया था, दो हज़ार बीस में लॉस किया था, इक्कीस, बाईस, तेईस, एवरी ईयर ये बंदा लॉस करता हुआ दिखाई दिया और आपको ये पता नहीं क्यों स्टॉक चाहिए, ठीक है। कंपनी अगर मैं आपको बात करने जाऊँ, सी यहां पे फोकस करो, AWFIS SPACE का स्टॉक देखो यहाँ पे, ये जो अभी लिस्टिंग हुआ ना रिसेंटली आज के दिन के अंदर, ये कंपनी का रिजर्व्स भी यहाँ पे नेगेटिव में चलता हुआ दिखाई दिया। आप आप इसका बोरिंग देखो, बोरिंग कितना बढ़ चुका है, जितना रिजर्व्स नेगेटिव है उससे चार छह गुना यहाँ पे कंपनी बोरिंग पे बैठी हुई है। अब इसको पास पैसे तो है नहीं, तो पैसे नहीं है इसकी वजह से लिस्टिंग तो करनी ही पड़ेगी शेयर मार्केट के अंदर, तो बस इसकी वजह से स्टॉक यहाँ पे लिस्ट होता हुआ दिखाई दिया है। इनकी बैलेंस शीट में कोई दम है नहीं, आप फंसोगे, बहुत तगड़े फंसोगे, इतने ज्यादा तो यहाँ पे इनके अब कर्जे हैं कंपनी के ऊपर, ठीक है। तो बेटर है थोड़ा वेट एंड वॉच करो, ऐसी कंपनी के अंदर यहाँ पे घुसो मत। एक बार कंपनी यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट जनरेट करती है, इनका बैलेंस शीट थोड़ा स्टेबल हो जाता है, उसके बाद देखिएगा, ठीक है। वैसे स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग ही बेटर ऑप्शन हो जाता है। क्लियर? चलिए, होप ये सभी पॉइंट्स आपके माइंड में आ चुके हैं। कोई डाउट रहता है कमेंट कीजिएगा। स्टिल मेरे वीडियोस पसंद आते हैं शेयर कीजिएगा आपके ग्रुप के अंदर, Facebook, I am sure WhatsApp के अंदर भी आपकी पूरी कम्युनिटी होगी, आपके फ्रेंड सर्कल, वहां पे शेयर जरूर कर दीजिएगा। और टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ेगा, यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं रखता रहता हूँ। और आज मैंने कोई बी टी एस टी नहीं लिया था। एंड अगर हमारे इन्वेस्टर्स कम्युनिटी को ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। जीरोधा के अंदर, अपस्टॉक्स, एंजल, फाइव, कोई भी एक में, एनी वन के अंदर हमारी लिंक से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। और अकाउंट ओपनिंग की लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में प्रोवाइड जरूर कर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।